हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त गौरव ओझा। आज हम आए हैं थोड़ा सा Isomerism की बात करने। Isomerism में हमारे पास एक टॉपिक होता है आर और एस कॉन्फ़िगरेशन की, कौन सा स्ट्रक्चर are है, कौन सा एस है। इनको निकालने के तरीके पर काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, पीवाईक्यूज में भी काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो चलिए करते हैं आज का कार्यक्रम शुरू, और आज हम इसी के बारे में बात करेंगे आर और एस कॉन्फ़िगरेशन कैसे निकालते हैं किसी क्वेश्चन में। तो आ, इसके लिए कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ तो इसका जो फंडा होता है एफ, अब यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास लाइक फॉर्मूला गिवन है, ठीक है। ये क्या बोलते हैं, जैसे मान लीजिए if Fischer formula is given, क्योंकि आर और एस जो निकलता है वो फिशर फॉर्मूला गिवन करने पर ही निकलता है। तो इसको करने के तीन स्टेप हैं। सबसे पहला जो स्टेप आता है स्टेप वन, सबसे पहला स्टेप क्या है? सबसे पहला स्टेप है आपको आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई कायरल एटम। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहला स्टेप है आपको कायरल एटम को आइडेंटिफाई करना है कि जहां पे आप निकाल रहे हैं वहां पे कायरल कार्बन है, कायरल एटम है या नहीं है। दूसरा स्टेप, दूसरा स्टेप है आपका assign priority according to CIP rule. अब यहाँ पे देखिए तो एक रूल होता है CIP rule. CIP rule के अकॉर्डिंग हम प्रायोरिटी को असाइन करते हैं कि ये जो रूल है आपकी प्रायोरिटी को बताता है कि कौन सा पहला आएगा, सबसे पहले कौन सा आएगा, सबसे लास्ट में कौन सा आएगा। और स्टेप थ्री आपका आता है। स्टेप थ्री है आपका, आ, कह रहा है कि मान लीजिए हमारे पास least, least priority vertical line, अगर लीस्ट प्रायोरिटी वर्टिकल लाइन, तो वर्टिकल लाइन क्या होती है मैं आपको एक बार बता दे रहा हूँ। जैसे मान लीजिए एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो यहाँ पे ये होती है वर्टिकल लाइन, ठीक है, और ये कौन सी होती है, हॉरिजॉन्टल ठीक है, ये होती है वर्टिकल और ये होती है हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पे कह रहा है कि लीस्ट प्रायोरिटी अगर वर्टिकल लाइन पे है, लीस्ट प्रायोरिटी अगर वर्टिकल लाइन पे है तो कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा। मान लीजिए आप वन से टू गए, टू से थ्री गए, ठीक है, वन से टू, टू से थ्री, और ये कौन सा हुआ क्लॉकवाइज, ठीक है, कौन सा क्लॉकवाइज, ठीक है, तो क्लॉकवाइज, तो इस कॉन्फ़िगरेशन को बोलते हैं आर। क्या बोलते हैं? आर. क्लॉकवाइज को आर बोलते हैं। और मान लीजिए वन से टू गए, टू से थ्री, ये कौन सी साइड से, मान लीजिए एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज गए आप। हाँ, तो अगर ये एंटी क्लॉकवाइज गए तो एंटी क्लॉकवाइज के लिए जो आपका होता है उसे बोलते हैं एस। इसे एंटी क्लॉकवाइज को एस बोलते हैं और क्लॉकवाइज को जो है वो बोलते हैं आर, ठीक है, क्लॉकवाइज को आर और एंटी क्लॉकवाइज को एस। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल करते हैं, उसके बाद फिर हम लोग समझते हैं। हाँ जी, तो चलिए हमारे पास एक दो एग्जाम्पल हैं, इनको करते हैं। तो सबसे पहला एग्जाम्पल जो है आपका, ये देखिए ध्यान से, हम प्रायोरिटी डिसाइड कैसे करते कैसे हैं, प्रायोरिटी डिसाइड करते कैसे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला क्या है, देखिए जो सी I P rule होता है, सी I P rule के अकॉर्डिंग जो सबसे ज़्यादा भारी होता है, मतलब कि जिसका एटॉमिक मास ज़्यादा है ना, वेट ज़्यादा, वो सबसे वन पे। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा भारी कौन सा है, आयोडीन। तो आयोडीन आपका वन हो गया, ठीक है, इसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है, तो सबसे पहले नंबर पे आएगा आयोडीन, फिर दूसरा ब्रोमीन, फिर तीसरा क्लोरीन, फिर चौथा फ्लोरीन, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे जो लीस्ट प्रायोरिटी वाला है, क्या है लीस्ट, वो कहाँ है, वर्टिकल लाइन पे, ठीक है। इन बातों को ध्यान रखिएगा, लीस्ट प्रायोरिटी वाला आपका वर्टिकल लाइन पे है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, वन से जा रहे हैं टू, ठीक है, टू से थ्री, ठीक है, फिर थ्री से फोर। ये कौन सा है, ये है आपका एंटी क्लॉकवाइज। क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज आपका होता है एस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। पहला वाला कौन सा है, एस है, ठीक है। अब दूसरा देखते हैं, दूसरा है आपके पास, अब यहाँ पे देखिए एच ओ, ठीक है, हाइड्रोजन के बाद ऑक्सीजन, तो ये आपका पहला सबसे नंबर पे ये आएगा। दूसरा कौन सा आएगा, सी एच ओ, तीसरा आपके पास ये आएगा, और चौथा हाइड्रोजन सबसे लीस्ट होता है प्रायोरिटी ऑर्डर में, कौन सा, हाइड्रोजन सबसे लीस्ट होता है प्रायोरिटी के ऑर्डर में। तो यहाँ पे क्या है, वन से टू, टू से थ्री, ठीक है, लेकिन यहाँ से वन से टू यहाँ भी जा सकते हैं, यहाँ भी, लेकिन यहाँ से हम ऐसे जाते हैं वन टू फिर यहाँ, ठीक है। तो ये कौन सा है, ये है आपका क्लॉकवाइज है ना, it's a clockwise, clockwise सबसे लीस्ट वाला वर्टिकल लाइन पे है, तो ये हो गया क्लॉकवाइज। और क्लॉकवाइज का क्या होता है, क्लॉकवाइज का होता है आर, कॉन्फ़िगरेशन कौन सा, आर. तो ये वाला कॉन्फ़िगरेशन हो गया आर, ठीक है। चलिए अब देखिए हमारे पास एक रूल और आता है, स्टेप फोर, स्टेप फोर मान लीजिए कह रहा कि एक लीस्ट प्रायोरिटी, ठीक है, लीस्ट लीस्ट प्रायोरिटी वाला जो है वो हॉरिजॉन्टल लाइन पे आ गया, तो हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब ये आपका होता है ये वाली लाइन हॉरिजॉन्टल, ठीक है। हॉरिजॉन्टल लाइन पे अगर लीस्ट प्रायोरिटी वाला आ गया तब क्या करेंगे, जब अगर हॉरिजॉन्टल लाइन पे आता है तो इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वन से टू, टू से थ्री, ये कौन सा है, ये क्लॉकवाइज है। और क्लॉकवाइज के लिए ये जो हॉरिजॉन्टल वाला होता है, हॉरिजॉन्टल पर अगर लीस्ट आ गया है तो ये होता है क्लॉकवाइज एस, और अगर वन से टू, टू से थ्री, ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज, तो एंटी क्लॉकवाइज के लिए होता है ये कॉन्फ़िगरेशन are, ठीक है। लेकिन कब, जब ये लीस्ट प्रायोरिटी वाला हॉरिजॉन्टल लाइन पे हो। कैसे, चलिए एक थोड़ा सा एग्जांपल कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास एग्जांपल है सी डबल ओ एच और यहाँ पे एच, ठीक है। हम्म, अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे हाइड्रोजन ये है सबसे लीस्ट, और सबसे लीस्ट प्रायोरिटी पर कौन है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन पर एच है, है ना, हॉरिजॉन्टल लाइन है। तो हॉरिजॉन्टल लाइन पे अगर लीस्ट है तो अब समझते हैं क्या है, सबसे पहले क्या ओ एच वन, फिर सी और ओ टू, फिर थ्री और then ये वाला फोर। अब देखिए यहाँ पे कैसे कॉन्फ़िगरेशन होगा, one two three four, one से टू, टू से थ्री, ठीक है। ये क्या है, ये है एंटी क्लॉकवाइज। क्या है, एंटी क्लॉकवाइज। अब हमने ऊपर पढ़ा था कि जो एंटी क्लॉकवाइज होता है वो होता है एस, लेकिन होना चाहिए था यस, लेकिन यहाँ पे होगा क्या, एंटी क्लॉकवाइज are. क्यों यहाँ पे होगा आर, क्यों, क्योंकि एग्जाम्पल आपने देखा ना कि यहाँ पे जो least priority, least priority hydrogen की है, तो हाइड्रोजन वाला जो है वो लीस्ट प्रायोरिटी रखता है, और लीस्ट प्रायोरिटी रखने के साथ साथ इसी वजह से इसके पास एंटी क्लॉकवाइज जा रहा, और एंटी क्लॉकवाइज में लीस्ट प्रायोरिटी के लिए आर होता है, तो इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होगा वो आर होगा, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और कर लेते हैं थोड़ा सा, जिससे आपको क्लेरिफाई हो जाए। मान लीजिए हमारे पास एक compound O H C H two, ठीक है, हाँ, तो ये आपका है क्या, लीस्ट प्रायोरिटी कहाँ पे है, लीस्ट प्रायोरिटी वाला आपका हॉरिजॉन्टल लाइन पे है, तो ये तो लीस्ट प्रायोरिटी वाला हॉरिजॉन्टल लाइन पे है। अब यहाँ पे ओ एच है तो सबसे पहला पहला नंबर क्या आएगा, वन, ये आएगा, ध्यान से देख लीजिए। फिर टू आपका कौन सा आएगा, हम्म, क्या टू ये या फिर ये टू ये होगा, देन थ्री आपका ये और फोर वाला आपका ये, ठीक है।
नहीं नहीं नहीं, वन ये होगा, उसके बाद थ्री ये होगा, टू ये होगा, ठीक है, फोर ये होगा। ओके, तो चलिए यहाँ पे क्या है, वन से टू जाएगा, फिर टू से थ्री जाएगा, ठीक है। ये भी क्या है, एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, और एंटी क्लॉकवाइज है तो एंटी क्लॉकवाइज आपका क्या होता है, एंटी क्लॉकवाइज आपका आर होता है। क्यों? क्योंकि लीस्ट प्रायोरिटी वाला आपका हॉरिजॉन्टल लाइन पे है, तो ये आपका आर हो जाएगा, ठीक है। तो ये होता है ऐसे करके फेसर और वेज का मतलब इस टाइप के स्ट्रक्चर का कॉन्फ़िगरेशन लिखना। चलिए मैं आपको एक जाते जाते एच डब्ल्यू दे दे रहा, जो कोई लास्ट तक दिख रहा होगा उसके लिए मैं एच डब्ल्यू दे दे रहा, ठीक है। ये आपका है एच डब्ल्यू, जो देखेगा लास्ट तक जो आया है इसको अगर, ठीक है, तो ये आप कर लीजिएगा, आपका एच डब्ल्यू है। Okay, thank you, I hope समझ में आया होगा। बाकी इसके क्वेश्चंस आपको शॉर्ट फॉर्म में अभी शॉर्ट वीडियो में मिल जाएंगे, ठीक है, तो आप उसको अटेम्प्ट कर लीजिएगा। Okay, thank you.